एक साप जिसके बारे में कहा जाता है कि ये साप करोरों में बिखता है इसके बारे में कहावत है कि ये साप मुह तथा पूछ दोनों तरफ से चल सकता है इस साप से मरदाना शक्ती में बढ़ोतरी मिलती है और ना जाने कितनी सारी भरांतियां अमारे समाज में इस साप को ले तो आज हम इस साप से जूरी इस वीडियो में तमाम जानकारियां जानेंगे क्या सच में ये साप करोरों में विखता है या मरदाना सकती को बढ़ाने के लिए काम में आती हैं। कहा जाता है वैसे तो ये साप दुनिया के कई देशों मैं पाया जाता है जिसे अलग-अलग नामों से जैसे Red Sand Boa या Sand Boa के नाम से जानते हैं एनाकॉंडा की तरह उसकी आखे उसके सीर पर होती है और ये साप बालू के नीचे छीप कर आइसे रहता है जिससे उसका सीर ही सिर्फ बालू से बहर होता है और इस तरह जैसे ही शिकार उसके करीब आता है यह सांप उस पर हमला करके अपना पेट भरता है विदेशों में इस सांप को पालतु बना कर रखने का भी चलन है क्योंकि ये साप काफी सांत प्रविर्ती का होता है इसके अंदर जहर बिल्कुल नहीं होती और ये काटता भी नहीं है सापों में अगर प्रजनन की बात की जाए तो जादातर साप अंडे पैदा करती है लेकिन सेंड बोवा में प्रजनन का माध्यम मादा द्वारा बच्चे को जन्म देना होता है यानि कि ये साप डाइरेक्ट बच्चे को जन्म देती है और पैदा होते समय इसके बच्चे की लंबाई लगभग 8 इंच से 10 इंच तक होती है यह साप लगभग भारत के हर कोने में पाया जाता है यह साप दूसरे देसों में भी पाया जाता है जैसे उतरी अमेरिका परशांत सागर के तटवर्तिये शेत्रों में यूरोप के कुछ देस उतरी अफरीका और एसिया के कुछ हिस्से में ये साप पाई जाती है वैसे ज्यादातर सेंड बोवा, स्नेक, चुहे, छिपकिली, मेधक और छोटे खरगोश को अपना सिकार बनाती है इसको लेकर ऐसी भरांतिया है कि यह कई सारे बिमारियों में भी असरदार होता है इस साप का इस्तेमाल कैंसर के इलाज से लेकर सेक्स पावर को बढ़ाने में किया जाता है माना ये भी जाता है कि इरेक्टाइल डिस्वंसन यानि की लिंग में उत्तेजना पैदा न होने की समस्या को दूर करने में यह काफी कारगर होता है इसके अलावा कई परकार के दवा और जोरों के दर्द की दवा बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। वहीं मलेशिया में इससे जुरा एक अंध्रविश्वास भी है, लोग मानते हैं कि लाल बोवा इसनेक इंसान की किस्मत को चमका सकता है। इसके स्कीन का इस्तेमाल कॉस्म कर देते हैं लेकिन जब उनको धनराशी नहीं मिलती है तो अंत में वो इस साप को मार देते हैं और आज हम इंसानों के लालच की वज़े से ये साप विल्कुल बिलुप्त होता जा रहा है इस साप को लेकर एक अफवाह और भी फैली हुई है कि ये साप अपने मुह तथा मजते हैं कि ये दोनों तरफ से चलता है लेकिन ये बिल्कुल अफवाह है इसमें कोई सच्चाई नहीं है और अगर ये साप आपके आसपास में भी कहीं दिखाई दे तो इसको मारे बिल्कुल नहीं क्योंकि ये साप काफी सांत प्रविर्ती का होता है काता नहीं है और इस साप की तसकरी करना अपने आप में एक क्राइम है जो हम लोगों को नहीं करना चाहिए।